Hello children, myself Jagdamba Singh. Welcome in POLITICAL SCIENCE class. We are continuing chapter number 2, which is freedom, and this is the fifth part. इससे प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि सोर्सेज क्या हैं इन रिस्ट्रिक्शंस के जो हम पे लगाई जाती हैं कंटेंट्स, इनके सोर्स क्या हैं। और आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं what do we need, why do we need constraints, कि हम लोगों को कॉन्स्टेंट्स क्यों ज़रूरी है, क्यों इनको इम्पोज करना सिटीजन्स पे या किसी कंट्री के, अ, लोगों पे ये ज़रूरी है कि उन पे कुछ, अ, रिस्ट्रिक्शंस हों, उन पे कुछ कंटेंट्स लगाए जाएं। तो आइए समझते हैं इसको। We cannot live in a world where there are no contents because without it society would descend into chaos and lawlessness. ये तो साफ जाहिर है कि कंटेंट्स के बिना, कुछ रिस्ट्रिक्शंस बिना लगाए हम लोग ऐसे वर्ल्ड में नहीं रह सकते हैं, क्योंकि अगर कोई कंटेंट्स ना हो, कोई रिस्ट्रिक्शंस ना हो, अ, मनुष्य के ऊपर, तो वहाँ लॉलेसनेस हो जाता है, क्योस की स्थिति हो जाती है, यानी कि कानून कहीं नज़र नहीं आएगा आपको और हर तरफ, अ, जिसको जिस तरह से इच्छा हो रही है वो, वो काम करने के लिए फ्री हो जाएगा और उस पर किसी प्रकार के कोई रिस्ट्रिक्शंस जो लॉ के द्वारा इम्पोज किए जाते हैं वो सारे रिस्ट्रिक्शंस ख़त्म हो जाएंगे, तो क्योस की स्थिति पैदा हो जाएगी। Differences may exist between people regarding their ideas and opinion. They may have conflicting ambitions. ऐसा क्यों होगा? मान लीजिए कि अगर, अ, सारे रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिए जाए तो कोई लॉ वाली चीज़ नहीं बचेगी कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आप खुद इसका निर्णय लेंगे और आपको फ्री छोड़ दिया गया है, कोई लॉ इम्पोज नहीं है आपके ऊपर, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई बाउंड नहीं है आपके ऊपर कि इसको, इस काम को इस लिमिट के आगे आप नहीं कर सकते हैं। तो क्या होगा, क्योस की स्थिति हो जाएगी। और ये इसलिए होगी क्योंकि लोगों की आइडियाज़ अलग-अलग हैं और उनका सोचने का ढंग अलग-अलग है, वो हर चीज़ को अपनी दृष्टि से देखने की कोशिश करते हैं और उनके एम्बिशंस भी अलग हैं। उस एम्बिशन को पूरा करने के लिए वो किसी हद तक जा सकते हैं, यानी कोई भी जब नियम नहीं होगा, कोई भी लॉज नहीं होंगे, कोई भी लिमिटेशंस नहीं होगा मनुष्य के ऊपर, तो वो अपने एम्बिशन को अचीव करने के लिए वो किसी हद तक जा सकता है। वो किसी को मार सकता है, अ, किसी के साथ कोई भी गलत काम कर सकता है, उपद्रव मचा सकता है, तमाम तरह की चीज़ें संभव हो। और ये होता क्यों है? क्योंकि उसके आइडियाज़ और ओपिनियंस अलग हैं, उसका, उनके, उसके आइडियाज़ अलग हैं, हर व्यक्ति के आइडियाज़ अलग हैं, उसके ओपिनियन अलग हैं और उसका एम्बिशन अलग है। वो चाहता है एक सर्टेन चीज़ को, और वो जब सारे लिमिटेशंस हटा दिए जाएंगे तो वो चाहेगा कि एनी how उस एम्बिशन को वो अपना फुलफिल करे और उसके लिए वो किसी हद तक और किसी भी बैरियर को नहीं मानेगा और वो किसी हद तक जा सकता है। There are numerous reasons why disagreements may develop in a society through open conflicts. और ये ये डिसएग्रीमेंट्स हो जाएंगे चारों तरफ, लोग एक दूसरे से सहमत नहीं होंगे, क्योस की स्थिति हो जाएगी, कोई लॉ नहीं होगा, लोग आपस में भिड़ने लगेंगे छोटी-छोटी बातों को लेके, जैसे कि ड्राइविंग ऑन द रोड, रोड सड़क पे चल रहे हैं तो अब जैसे लेफ्ट से चलना है तो कोई बोलेगा कि नहीं मैं राइट से चलूँगा, मैं बीच सड़क पे चलूँगा। जब कोई लिमिटेशंस नहीं है किसी चीज़ का, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई लॉ नहीं है, तो इस तरह की चीज़ें होंगी, लोग गाड़ी के नीचे आ जाएंगे, लोग दब जाएंगे। दूसरी चीज़ है कि फाइटिंग फॉर पार्किंग, गाड़ी खड़ी करने के लिए लोगों में झगड़ा देखने को मिलेगा। मतलब तमाम तरह की चीज़ें, लोग लैंड डिस्प्यूट हो जाएंगे, जब लैंड का लिमिटेशंस नहीं रहेगा कि कौन लैंड किसका है, तो आपस में झगड़ा करेंगे, कोई खेत को की जुताई कर देगा, कोई दूसरा आके उसकी बुआई कर देगा, तीसरा आके काट ले जाएगा। तो तमाम तरह के क्योस सोसाइटी में उत्पन्न हो जाएंगे अगर उस पर रिस्ट्रिक्शंस हटा लिए जाए। तो ये तो हम लोगों को समझ में आ रहा है कि इन लिमिटेशंस का होना कितना ज़रूरी है। एक सभ्य सोसाइटी में हम लोग को रहना है और एक लॉ कायम रहे वहाँ पर, लॉ एंड ऑर्डर कायम रहे, लोग अपने लिमिटेशंस में अपने फ्रीडम को एंजॉय करें, ये एक सही तरीका होता है। We are able to respect each other's view. हम लोगों को इसलिए एक दूसरे की आ, सिखाया जाता है बचपन से कि एक दूसरे की भावनाओं का कद्र करें, उस, उसकी भी पॉइंट ऑफ व्यू को रिस्पेक्ट दें। And do not attempt to impose our views on other, और अपने व्यूज़ को दूसरे के ऊपर इम्पोज करने के लिए फोर्सफुली उसको किसी तरह से बाध्य ना करें कि वो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री करे। और लोग ये चाहते हैं, लोगों के अंदर डोमिनेशन होता है कि जैसा मैं सोच रहा हूँ वही सही है और अगला व्यक्ति भी उससे उससे सहमत हो, ऐसे विचार आती है हर इंडिविजुअल के अंदर। तो कहीं ना कहीं लॉ और लिमिटेशंस में रहना ये एक सभ्य समाज का सूचक होता है। We may be able to live freely and with minimum constant. इसलिए हम लोगों को ये चाहिए कि मिनिमम कंटेंट्स के साथ, मिनिमम रिस्ट्रिक्शंस के साथ हम लोग कैसे अपने फ्रीडम को एंजॉय कर लें। ये सबसे महान उपलब्धि है इस मनुष्य की कि उसने जो लिमिटेशंस बनाए हैं, उसने खुद लिमिटेशंस में अपने आप को बांधा है, उसने खुद लॉ में अपने आप को बांधा है और वो उन लॉज में रहते हुए अपने फ्रीडम को एंजॉय करता है। बच्चों, हम लोगों ने जाना कि for the creation of ideal society require some constants, कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस ज़रूरी है to create a ideal society. एक अच्छी सोसाइटी का निर्माण करने के लिए कंटेंट्स का होना ज़रूरी है, रिस्ट्रिक्शंस का होना ज़रूरी है, उनके ऊपर कुछ लॉज को इम्पोज किया जाना ज़रूरी है। It requires to respect different of views, opinion and beliefs. इसके कारण हम लोग दूसरे के डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करना सीखते हैं कि दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंट है, तो उसको रिस्पेक्ट देना हम लोग समझ रिस्पेक्ट हम लोग देते हैं। उसके व्यूज़ को, ओपिनियंस को और बिलीफ को भी हम लोग इम्पोर्टेंस देते हैं कि उसके भी कुछ अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, उसके भी अपने बिलीव्स हैं, तो उनको भी रिस्पेक्ट किया जाना चाहिए। केवल मैं ही सही हूँ ऐसा नहीं है, उसके विचार जो है वो भी उतने ही रेलिवेंट है जितने मेरे विचार हैं। We think that a strong commitment to our beliefs require that we must oppose all those who differ from or reject our views. लेकिन वास्तविकता में ऐसा हो नहीं पाता है, क्योंकि मनुष्य का जो एक नेचर है वो एक डोमिनेटिंग नेचर होता है। वो समझता है कि उसका पॉइंट ऑफ व्यू ही सबसे सही है, उसके जो बिलीफ्स हैं वही सबसे सही हैं और उसके जो ओपिनियंस हैं वही मायने रखती हैं, दूसरे के ओपिनियंस मायने नहीं रखते हैं। तो ऐसी स्थिति में वो अपने स्ट्रांग कमिटमेंट को दूसरे से मनवाना चाहता है। इन एनी how हर मनुष्य ये चाहता है कि जैसा मैं सोच रहा हूँ वो जो है, बात है वो अगले भी उस बात को माने, उनका पॉइंट ऑफ व्यू से सब लोग एग्री करें, ऐसा हर मनुष्य चाहता है। और इसके लिए वो दूसरे के जो व्यूज़ होते हैं, दूसरे के बिलीफ्स होते हैं, दूसरे के ओपिनियंस जो होते हैं, उसको रिफ्यूज़ करना वो शुरू करता है। और यहीं पर ये ज़रूरी हो जाता है कि we see their views और वेज ऑफ लिविंग अनएक्सपेक्टेबल और इवन अनडिजायरेबल। और वो समझने लगता है कि अगला व्यक्ति जिस तरह से उसका रहने का ढंग है, उसके सोचने का ढंग है, वो अनएक्सपेक्टेबल है, वो एक्सपेक्ट एक्सेप्ट करने के योग्य नहीं है, वो सारी चीज़ें जो अगले का पॉइंट ऑफ व्यू है। और ऐसी स्थिति में ही ये ज़रूरी हो जाता है कि under such circumstances we need some legal and political restrictions, और ऐसे में लीगल और पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शंस की ज़रूरत हमें दिखाई देती है। हमें इसके लिए बाध्य होना पड़ता है कि लोगों को कुछ रिस्ट्रिक्शंस और कुछ लिमिटेशंस के अंदर उनको बांधने की कोशिश की जानी चाहिए, क्योंकि अगर हर व्यक्ति अपना ही पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखेगा और उससे दूसरे को उस उसके ऊपर इम्पोज करना चाहेगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू को, तो उससे कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा होंगे। और ये समझाने का भी प्रयत्न होता है इन लिमिटेशंस के जरिए कि you have to respect others point of view also, कि अदर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको कहीं ना कहीं सहमत रहना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि जो आप सोचते हैं, जो आपके पॉइंट ऑफ व्यू है, जो आपका ओपिनियन है वही सबसे श्रेष्ठ है। नहीं, आपको दूसरे के भी ओपिनियन, बिलीव और पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कहीं ना कहीं सहमत होना पड़ेगा और उनको भी लिबर्टी आपको देनी पड़ेगी।
और ऐसे ही हालात में under such circumstances we need some legal and political to ensure that differences may discuss. और जो भी अगर वैचारिक मतभेद है, पॉइंट ऑफ व्यू का क्लैश है, उसको डिबेट और डिस्कशन से उसको रिजॉल्व किया जाना चाहिए, न कि उसको एक कॉन्फ्लिक्ट के ज़रिए या फिर किसी वॉर के ज़रिए उसको हैंडल किया जाए, ये ज़रूरी नहीं है। बैठ के डिबेट और डिस्कशन से उन चीज़ों को सॉल्व किया जा सकता है। Debate and without one group coercively impose its view on the other. और ऐसा नहीं हो सकता कि एक ग्रुप या एक इंडिविजुअल अपने सारे पॉइंट ऑफ व्यू और सारी चीज़ें जो है उसके ओपिनियंस, उसके बिलीफ्स, उसको दूसरे पर इम्पोज करने की कोशिश करे। तो हम लोग देख रहे हैं कि रिस्ट्रिक्शंस की ज़रूरत तब पड़ती है जब हम लोग अपने लिमिट को नहीं मानते हैं और दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री नहीं करते हैं, तब वहाँ कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति आती है और वहीं ज़रूरत पड़ती है लिमिटेशंस की, जो दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को रोक दे और बताए कि आपके लिमिटेशंस यहीं तक है। इसके बाद आप अगर अपने पॉइंट ऑफ व्यू को इम्पोज करेंगे तो अगले व्यक्ति के का फ्रीडम जो है वो वायलेट होगा। ये, ये समझने की ज़रूरत यहाँ पर पड़ती है। आइए देखते हैं कंक्लूजन के तौर पे हम लोग क्या पाते हैं। Contents control conflicts in society. Contents और रिस्ट्रिक्शंस जो लगाए जाते हैं, इससे सोसाइटी में जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है इसको कंट्रोल किया जा सकता है। यानी कि जैसा कि हम लोगों ने समझा है कि जब पॉइंट ऑफ व्यू नहीं मिलते हैं तो वहाँ क्लैश होता है और ठीक वहीं पे आ, कोई लिमिटेशन इम्पोज किया जाता है, कोई रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं कि अगले व्यक्ति का जो फ्रीडम है वो वायलेट ना हो, तो इससे कॉन्फ्लिक्ट जो है वो रिजॉल्व हो जाती है। यानी हर, हर लोग अपने लिमिटेशंस, अपने फ्रीडम के लिमिटेशंस को जानते हैं कि इसके बाद अगर मैं फ्रीडम को यूज़ करूँगा अपने, तो वो अगले व्यक्ति के फ्रीडम को वायलेट करना होगा। Content, constraints help in accommodation of differences. ये जो डिफरेंसेस हैं पॉइंट ऑफ व्यू के, इसको भी कम करने में मदद करता है। अगर रिस्ट्रिक्शंस ना हो तो ये और बढ़ जाएंगे, जो अलग-अलग जो डिफरेंसेस हैं उनके सोच में, इनको और बढ़ने का मौका मिलेगा, तो इस पर एक तरह से ये रोक भी लगाती है। और constraints help in the protection of freedom, और इससे हर व्यक्ति का फ्रीडम प्रोटेक्ट होता है, कोई एक दूसरे के फ्रीडम को वायलेट नहीं करेगा, इसकी गारंटी मिल जाती है, लीगल गारंटी मिल जाती है इसकी। सोसाइटी उसको इंश्योर करती है कि एक दूसरे के फ्रीडम को आ, हम लोग वायलेट नहीं करेंगे और हर किसी को अपने फ्रीडम को एंजॉय करना है, आ, करने की इजाज़त होगी विथ देयर लिमिटेशंस। तो बच्चों उम्मीद है कि आपको why do we need constraints ये समझ में आया होगा। तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.